नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका इस वीडियो में। आज के इस वीडियो में आपके जो बहुत सारे डाउट्स हैं उनके बारे में हम लोग जानने वाले हैं। जैसे कि लगातार आप सब की जो कमेंट रहते हैं उसमें ज़्यादातर Fresher अभ्यर्थियों को डीवी के लिए या इसके बाद आगे जैसे कि अभी डीवी चल रहे हैं, डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन आप लोगों के आयोग के द्वारा करवाए जा रहे हैं। तो ऐसे में रिजल्ट के लेकर सबके मन में है कि कब तक रिजल्ट आ जाएंगे, क्या जैसे कि सात को समाप्त होने वाले हैं डीवी की प्रक्रिया, तो इसके बाद जस्ट बाद रिजल्ट आ जाएंगे या समय लेगा आयोग, या बहुत सारे जो Fresher कैंडिडेट है जिनको डीवी के लिए नहीं बुलाया गया है अभी, वो सारे अभ्यर्थी भी जानना चाह रहे हैं कि क्या डीवी में हम लोग को भी बुलाया जाएगा अभी ही या रिजल्ट आने के बाद हम लोग को बुलाएंगे, क्योंकि डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन का काम तो रिजल्ट के बाद भी होता है, लेकिन इसमें जो वेटेज दिए जाएंगे इसीलिए पहले से वेटेज देने से पहले वेरीफाई कर ले रहे हैं इन सारे कैंडिडेट को, ताकि रिजल्ट देने के बाद कोई ये नहीं कह सके कि फर्जीवाड़ा हुआ है। इसलिए आयोग आप लोगों की अच्छाई के लिए ही ये सारे कुछ कर रहे हैं कि पहले सबका डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई कर रहे हैं। इसमें क्या होंगे कि जो भी फर्जी कैंडिडेट होंगे, जो भी दावा कर दिया था कि हमने आ, हमारे पास एक्सपीरियंस का सर्टिफिकेट है या हायर एजुकेशन का है या दिव्यांगत का है और उसका अभी नहीं पकड़ा, मतलब कि अभी उसका वेरीफाई नहीं होंगे तो उनका रिजल्ट शो नहीं करेगा। तो इस तरीके से थोड़ा सा आप लोगों के लिए अच्छा ही हो रहा है जो प्रक्रिया अभी आयोग के द्वारा किए जा रहे हैं, तो वो निश्चित रूप से आप लोगों के हित में ही है। और Fresher जो कैंडिडेट है उनके जो मन में है कि क्या हम लोग को भी डीवी के लिए बुलाएंगे, Counselling के लेकर भी चर्चा करेंगे। आप लोग Counselling के भी बहुत सारे अभ्यर्थी की मांग है कि किस आधार पर होंगे कि ये जानना चाहते हैं। तो Fresher कैंडिडेट जिनका अभी डीवी नहीं हुआ है और ना ही उनका कहीं पर किसी भी लिस्ट में नाम आए हैं, तो वो सारे अभ्यर्थी भी जानना चाहते हैं कि क्या हमें भी पहले मौका मिलेगा रिजल्ट से पहले या रिजल्ट के बाद हम लोगों को डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए बुलाए जाएंगे। डीवी का जो लिस्ट आए हैं, जो कि जिन कैंडिडेटों को बुलाया गया है, इससे पहले भी डीवी को लेकर लिस्ट आ चुके थे और ये सारे आप सबने देखे भी होंगे। तो कब तक ये डीवी चल रहे हैं, तो ये डीवी की जो प्रक्रिया है डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की, ये सात फरवरी मतलब कि सात फरवरी, इस पाँच से सात फरवरी के बीच में होनी है। तो ये दो पारी में होने वाली है, जो कि सात फरवरी के ये डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन की जो प्रक्रिया है वो पूरे कर लिए जाएंगे आयोग के द्वारा। तो ये डॉक्यूमेंट्स पूरा होने के बाद कितने दिन में रिजल्ट आएंगे और Fresher कैंडिडेट जानना चाह रहे हैं कि क्या हम लोग को बुलाएगा अभी, तो आप लोगों को अभी डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए नहीं बुलाया जाएगा। आप लोगों को रिजल्ट के बाद डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन जो करवाए जाएंगे, Counselling जो होंगे, उसमें आप सबको मौका दिए जाएंगे, उस टाइम आप सबको बुलाए जाएंगे। अभी आप सबका डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करके क्या करेंगे, क्योंकि अभी करेंगे तो बहुत सारे अभ्यर्थियों का वेरिफिकेशन करना पड़ेगा और ऐसा तो है नहीं कि सबका सिलेक्शन होंगे, सिलेक्शन तो कुछ ही अभ्यर्थियों का होगा। तो सिलेक्शन जितना का होगा उसको कहिए तो उसको डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई करने में इजी होंगे। जैसे कि दस हज़ार अभ्यर्थियों का रिजल्ट देना है तो मान के चलिए तीस पैंतीस हज़ार अभ्यर्थियों का रिजल्ट जारी की, किया जाएगा, तो पैंतीस हज़ार में कुछ अभ्यर्थी को हो गया रहेगा, जैसे कि हायर एजुकेशन वाले उसका हुआ है, अभी दिव्यांगत का हुआ है, वैसे ही उस टाइम भी सारा डॉक्यूमेंट्स वेरीफाई किए जाएंगे। अभी तो सिर्फ दिव्यांगत वाला सर्टिफिकेट चेक कर रहे होंगे या जिन्होंने हायर एजुकेशन का मांग किए तो उसका चेक कर रहे हैं, लेकिन जब रिजल्ट आएंगे तो जनरलाइज सबको बुलाया जाएगा डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए। ऐसा नहीं है कि जो Fresher कैंडिडेट है उन्हीं को बुलाए जाएंगे, सारे अभ्यर्थियों को बुलाया जाएगा। उसके बाद जो Counselling की प्रक्रिया जो कहते हैं, Counselling की प्रक्रिया में जो भी अभ्यर्थी सेलेक्ट हुए रहेंगे उन सारे अभ्यर्थी को बुलाएंगे और उसके बाद मेरिट लिस्ट जारी करेगा। तो अभी इसमें प्रोसेस है, ऐसा नहीं है कि अभी समय नहीं लगेंगे, आपकी सारी प्रक्रिया होने में ज़रूर समय लगेगा, क्योंकि जब तक आपकी नियुक्ति पत्र नहीं मिल जाते, जब तक आपका नियुक्ति नहीं हो जाते हैं, तब तक समझिए कि आपको सारी जानकारियाँ जानते रहना चाहिए कब क्या अपडेट आती है। और इसके लिए आप लोग सिर्फ चैनल को सब्सक्राइब करके रख ले, इस चैनल के माध्यम से आपको सारी जानकारियाँ अप टू डेट होती रहती है, सारी जानकारियाँ आपको मिलते रहते हैं। कोई भी जानकारी आयोग की तरफ से आती है या कोई भी आपके मन में कुछ भी कन्फ्यूजन रहते हैं तो उन सारे फैक्ट को लेकर हम निश्चित ही आप लोगों को क्लियरेंस करते हैं और उस पर वीडियो बनाकर आपको हम सारा कुछ बता देते हैं। तो आप लोग रिज़ल्ट का इंतज़ार कर रहे हैं सारे कैंडिडेट। तो अभी सात फरवरी तक तो डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन किए जाएंगे, उसके बाद ही रिज़ल्ट का प्रोसेस आगे प्रोसीड किया जाएगा। तो अभी आप लोगों को इंतज़ार करने होंगे। जैसे कि आप लोग जानते हैं कि डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन में अभी समय है, तो दो तीन रोज़ का समय है, तो इसके बाद आप लोगों को फिर से आ, क्या आयोग की तरफ से सूचना आएंगे वो नोटिस देखने को मिल जाएंगे। तो आप लोगों को जो Fresher कैंडिडेट थे उनके मन में डाउट थे, तो I think सारे अभ्यर्थी जान गए होंगे कि क्या होने वाले हैं। सारे कुछ हमने आपको बिना लाट लपेट के क्लियरेंस बता दिए हैं। तो और भी इस तरीके से सारी जानकारियाँ आपको मिलते रहेंगे। आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रखें ताकि कोई भी वीडियो अपलोड करे तो उसका नोटिफिकेशन आप तक ज़रूर पहुंच सके और सारी जानकारियाँ आपको मिलते रहे, क्योंकि जब तक आपकी ज्वाइनिंग होंगे तब तक आपको सारी BTSC ANM की रिगार्डिंग सारी जानकारी आपको मालूम होना चाहिए। ऐसा ना हो कि कोई चीज़ आपका मिस हो जाए, इसलिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर रख लें। Thank you.